नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। bihar विधानसभा चुनाव में एक बार फिर से नीतीश कुमार की सरकार बन गई। हालांकि JITAN RAM MANJHI की पार्टी को सात सीटें मिली थी, जिसमें से चार सीटों पर उनकी पार्टी ने जीत हासिल की। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा की बात करें तो अब bihar चुनाव के बाद पश्चिम बंगाल के में होने वाले चुनाव में भी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा मैदान में नजर आएगी। वहां पर भी HAM के प्रत्याशी मैदान में उतरेंगे। इसको लेकर तेरह दिसंबर को जो राष्ट्रीय परिषद की बैठक हुई उसमें तय किया गया कि अब आगामी बंगाल में जो चुनाव होना है वहां पर भी HAM की पृष्ठभूमि दिखेगी और वहां HAM चुनावी मैदान में होगा। इन सब के बीच अठारह दिसंबर को राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है और इस बैठक में ही ये फैसला लिया जाएगा कि प्रत्याशी कौन होंगे और आगे की स्ट्रेटजी क्या कुछ होगी। bihar विधानसभा चुनाव के बाद हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय परिषद की बैठक तेरह दिसंबर को patna के पूर्व मुख्यमंत्री और HAM के राष्ट्रीय अध्यक्ष JITAN RAM MANJHI के आवास पर हुई। पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर दानिश रिजवान और प्रदेश प्रवक्ता अमरेंद्र त्रिपाठी ने ये बताया कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JITAN RAM MANJHI की अध्यक्षता में हुई राष्ट्रीय परिषद की बैठक में ये तय किया गया है कि आने वाले समय में पार्टी पश्चिम बंगाल का चुनाव लड़ेगी, जिसके लिए कार्यकर्ताओं को एकजुट करना जरूरी है। बैठक में JITAN RAM MANJHI ने पार्टी की मजबूती के लिए कार्यकर्ताओं को धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा कि आज हमारे दल के चार विधायक और एक विधान पार्षद हैं, आगे इनकी संख्या बढ़ेगी। इस सफलता के लिए मैं अपने कार्यकर्ताओं को धन्यवाद देता हूं। MANJHI ने कहा कि राजनीति दिशा बदली है, काम की गुणवत्ता और सिद्धांत पर कोई नहीं जा रहा। जाति धर्म के आधार पर योग्य उम्मीदवार जो है वो हार जाते हैं और दूसरे जीत जाते हैं, ये विडंबना है। आजादी के चौहत्तर वर्ष बाद भी चुनावी वादों का क्या हश्र होता है, ये किसी से छिपा नहीं है। अगर ध्यान नहीं दिया गया तो गरीबों के विकास में वादों की बात बनने में शायद चौहत्तर साल और लगेंगे। जब तक अस्सी से नब्बे प्रतिशत विकसित होंगे तब संभव है। MANJHI ने कहा कि मैं जाति और धर्म पर विश्वास नहीं करता। मेरे लिए हर जाति और धर्म के गरीब मेरा परिवार है और मैं अपने उन गरीब परिवारों की सेवा करना चाहता हूँ। निश्चित तौर पर हमारी पार्टी गरीबों के हित के लिए काम करेगी। इसके लिए हमें जो भी निर्णय लेना होगा हम समय-समय पर लेते रहेंगे। पार्टी ने कहा कि हमारी पार्टी की ओर से ये विश्वास दिलाना चाहता हूं कि किसी भी गरीब के साथ कोई अन्याय ना हो, इसका हमारी पार्टी पूरा ख्याल रखेगी। महिला सशक्तिकरण को लेकर MANJHI ने कहा कि लड़कियों की पहली क्लास से पीजी तक की पढ़ाई सरकारी खर्च पर हो। सरकार अगर मेरी बात मानती है तो मैं सरकार के प्रति साधुवाद। जन मुद्दों को अगर सरकार नहीं मानती तो उस स्थिति में हमारे कार्यकर्ता मुद्दों को लेकर सड़क पर उतरेंगे। इसके लिए कार्यकर्ता को तैयार रहना होगा।
तो JITAN RAM MANJHI ने 13 दिसंबर को हुई बैठक में ये स्पष्ट कर दिया है कि अब आगामी बंगाल में होने वाले चुनाव में भी JITAN RAM MANJHI की पार्टी से सिपाही नजर आएंगे और वहां को लेकर पूरी तैयारी जोरों पर हो रही है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation। नमस्कार।